तो साथियों, आज आप देखना शुरू कर चुके हैं ताज झोटा। तो आप इस झोटे को देख पा रहे हैं और आप ये भी देख पा रहे हैं कि जब पशु मेले होते हैं तो उन पशु मेलों में पशुपालक अपने पशुओं को या अपने झोटों को किस तरह से कंपटीशन के लिए तैयार करते हैं। तो आज हम आपको यही स्पेशल दिखाने जा रहे हैं कि एक मेला से, एक प्रदर्शनी से पहले पशुपालक की बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और अकेले पशुपालक की नहीं, उसके साथ साथ कम से कम 4 और 5 लोग मिलकर के अपने पशु को कंपटीशन के लिए तैयार करते हैं। क्योंकि जब कोई प्रतियोगिता होती है तो प्रत्येक पशुपालक का ये कोशिश होती है कि मेरा पशु सर्वश्रेष्ठ पशु मेले के अंदर बने और उसके लिए उस पशु की जो शाइनिंग है, उस पशु की बॉडी है, उस पशु के जो शरीर के कैरेक्टर हैं, ये सब उसके लक्षणों को साथ ही साथ में सुशोभित करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से पशुपालक अपने कंपटीशन से पहले पशु को तैयार करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं पशुओं पे, तब जाकर के उनका पशुधन है वो नेशनल चैंपियन या इंटरनेशनल चैंपियन या स्टेट लेवल पे चैंपियन पोजीशन है वो प्राप्त कर पाता है। जैसा आप सामने देख पा रहे हैं कि एक एक पॉइंट को पशुपालक है वो कवर करने की कोशिश करते हैं कि कोई भी ऐसी छोटी सी भी चूक ना रह जाए जिसकी वजह से हमारा पशु कंपटीशन के अंदर दूसरे पशुओं को फाइट ना कर पाए। तो प्रत्येक पशुपालक की इस तरह से कोशिश रहती है। ये jhota जो आप देख पा रहे हैं ये ताज झोटा है मुर्रा नस्ल का, जो हरियाणा के चरखी दादरी जिले का फोगट डेयरी फार्म है। तो इस फोगट डेयरी फार्म का ये jhota है, पशु प्रदर्शनी के अंदर आया हुआ था। तो हमने आपको इस झोटे के तैयारी के बारे में दिखाने का उचित समझा और अभी इसको आप रेस्ट मूड में आप देख पा रहे हैं। बहुत ही छोटी खुंडी के अंदर और बहुत ही शान और शकल का बहुत ही शानदार jhota है और बिल्कुल जेड ब्लैक है। बिल्कुल इसके पूंछ के मुश्किल से 2 सेंटीमीटर पे ही सफ़ेद बाल हैं। तो बहुत ही शानदार, अट्रैक्टिव और दूध उत्पादन और नस्ल दोनों के अंदर ही शानदार है। तो आप इनके मालिक के नंबर नोट कर सकते हैं 9812636366। धन्यवाद।